StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
एक बार पूरी कहानी को ना रिकैप करते हैं। तो सेवेंथ अक्टूबर 2023 पे अटैक करता है हमास ऑन इजराइल, और ये अटैक कहां से आता है? गाजा स्ट्रिप से आता है, गाजा पट्टी से आता है, जिसको दुनिया का सबसे बड़ा ओपन एयर प्रिजन कहा जाता है। तो यहां पे लगभग 20 लाख लोग रहते हैं एक छोटे से एरिया में, जिसको चारों तरफ से बाउंड्री कर रखी है इजिप्ट ने भी, इजराइल ने भी, और एक साइड आपको मेडिटेरेनियन सी मिल जाता है। और यहां पे बात आ रही है द डिमांड फॉर पैलेस्टीन, और वो एक डिमांड करते हैं कि भाई ये जो इजराइल है इसने ऑक्यूपाई कर रखा है टेरिटरी, ऑक्यूपाइड रीजन है, हमारी जमीन खा रखी है, अरब पैलेस्टीन की ये जमीन थी, इसको ऑक्यूपाई कर रखा है, इसलिए हम ये वायलेंट मूवमेंट चला रहे हैं, ये वायलेंस ले रहे हैं अपने हाथ में, using the gun to fight against Israel. और हमास का तो क्लियर टारगेट है the destruction of Israel, clear target है। चलिए बात समझ आती है। इसके बाद इजराइल रिटेलिएट करता है, बोलता है कि we are in a state of war, very good. उसके बाद सीज करना शुरू करता है, siege of the Gaza Strip, मतलब रोटी कपड़ा मकान कुछ नहीं, सब कुछ सीज करेंगे, पानी इलेक्ट्रिसिटी सब कुछ रोक देंगे, ट्रेड रोक देंगे, कुछ नहीं कर सकते अब आप। और ऊपर से हम बॉम्बिंग करेंगे। तो बॉम्बिंग करना शुरू करते हैं नॉर्दर्न गाजा से। तो गाजा जो पट्टी है उसके नॉर्दर्न पार्ट से सबसे पहले बॉम्बिंग करना शुरू करते हैं। तो नॉर्दर्न गाजा को पहले खाली कराते हैं, फिर मिडिल गाजा, फिर सदर्न गाजा। तो सदर्न गाजा में ही जगह है रफा, जो आप बहुत ज्यादा न्यूज में सुन रहे हैं। तो Rafah is basically a border outpost with Egypt. तो रफा को भी अब कब्जे में ले लिया इजराइल ने। तो बात यह थी कि भाई अब तो पूरा कंट्रोल में आ जाएगा गाजा। हमास को एक ही टारगेट था वॉर का कि हमास को डिसमेंटल करना है, खत्म करना है हमास। हमास ने बोला ना हमने इजराइल को खत्म करना है, तो इजराइल ने बोला हमें हमास को खत्म करना है, हमास को खत्म करेंगे और वापस से गाजा स्ट्रिप में हमास के अलावा किसी और पार्टी को, किसी और रिप्रेजेंटेटिव को लेके आएंगे पावर में। यह था इजराइल का पूरा गेम प्लान। बट हुआ क्या, अब पूरी दुनिया जो पर्टिकुलरली उनके जो स्ट्रेटेजिक अलाइज हैं वेस्ट में, जो यूएस है, वो इलेक्शन के टाइम में उसने इतने मैसिव प्रोटेस्ट देखे। अब एक आर्गुमेंट ये आ रहा था कि ये प्रोटेस्ट है ना, they are funded by Gulf countries including Qatar, but ठीक है प्रोटेस्ट है, डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, तो प्रोटेस्ट किस बात पे होता है? The human right violation of Israel. अब देखिए हमारे प्राइम मिनिस्टर क्या कहते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर ये कहते हैं कि this is not the time place of war, आप क्या कर रहे हैं, why are you killing people ना on both the sides. And India goes for that two state solution, मतलब एक इजराइल बनेगा एक पैलेस्टीन बनेगा, जो यूनाइटेड नेशन का टिपिकल जो आर्ग्यूमेंट है वही सिंपल। और बहुत जगह इंडिया एब्सटेन कर लेता है वोटिंग पे, बहुत जगह इसराइल के अगेंस्ट वोट करता है, ठीक है। तो आप इंडिया का स्टैंड बड़ा क्लियर है कि हमें टू स्टेट सोल्यूशन चाहिए, हमें पीस चाहिए, हमें यहाँ पे इंस्टेबिलिटी नहीं चाहिए, क्योंकि नेचुरली इस रीजन से हम बहुत सारा तेल खरीदते हैं, हम इंस्टेबिलिटी से हमारी इन्फ्लेशन प्रेशर्स आती है, हमें क्या मतलब है। वहां पे हमें बस एक चीज देखना है कि as someone who wants to become a global power, we will not see people getting killed on both sides, right. तो अब पूरे वेस्ट के ऊपर ये प्रेशर क्या आता है कि आप ह्यूमन राइट वायलेशन कर रहे हैं, कैसे? तो हमने पैंतीस चालीस हजार लोगों को मारा है, और ये जो पैंतीस चालीस हजार लोग हैं इसमें हमास थोड़ी ना है सारे, इसमें पंद्रह हजार लगभग सिविलियंस हैं, और ये सिविलियंस में जो मेजोरिटी है वो औरतों का है और बच्चों का है। तो आज ये बात भले ही खत्म हो जाए, 10 साल, 20 साल, 30 साल तक ये बात चल सकती है, क्योंकि देखिए कोई कंट्री, कोई साउथ अफ्रीका, कोई कोलंबिया, सारी कंट्रीज आर अगेंस्ट इजराइल। कोई इसे इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में ले जा रहा है, कोई आईसीजे में ले जा रहा है और वायलेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो ये बात यहां पे खत्म नहीं होगी। इसलिए आपको ये समझना चाहिए कि हमास इतना स्ट्रांग कैसे होता है, हमास इतना पावरफुल कैसे है कि इसकी सबसे टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड कंट्री आप मानिए, छोटी सी डेमोग्राफी आपके पास, per capita income one of the highest, आपकी जो एक्सपेट्रिएट कम्युनिटी है in the west that is very dominant, technology है आपके पास, यूएस का सपोर्ट है, नाटो का सपोर्ट, सारी कंट्रीज का सपोर्ट है, सब कुछ आपका, एडवांस्ड वेपन्स है ना, आपने जमीन जमीन को फोड़ फोड़ के बॉम्बिंग की है ताकि वो टनल्स डिस्ट्रॉय हो। Then too you are not able to break Iran's axis of resistance. आप फिर भी ईरान को कुछ नहीं कर पा रहे। ईरान के साथ आपके बीच में थोड़ी स्कर्मिश हुई, चीजें एकदम डायरेक्टली आपके पास आ गई, तो भी आप कुछ कर नहीं पाए फाइनली। हमास के ऊपर तो कुछ नहीं कर पाए। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको ये जो पूरी कहानी बता रहा था वो आप थोड़ा एक बार लोकेशन देख लीजिए। ये है हमारा इजराइल। इजराइल में छोटी सी जगह है वेस्ट बैंक, इसको मैं ऐसे डब्ल्यू बी लिख रहा हूं, वेस्ट बैंक, और यहां छोटी सी एक जगह है, इसको गाजा लिख देते हैं, ठीक है। और ये जो ट्राइंगल आपको दिख रहा है, ये ट्राइंगल, इसे हम बोलते हैं सिनाई पेनिनसुला। क्या बोलते हैं? Sinai peninsula, which is part of Egypt, ठीक। अच्छा, यहां पे ये जो पतला सा आपको स्ट्रिप दिख रहा है पानी का, ये सुएज है, और ये जो पतला सा स्ट्रिप दिख रहा है ये गल्फ ऑफ अकाबा है, अकाबा। और ये जो रीजन है ये पूरा रेड सी का एरिया आ जाता है। यहां पे आपको एरिट्रिया, जबूती, सारी कंट्रीज मिल जाएंगी। और ये जो एरिया है ये पर्शियन गल्फ का एरिया आ जाता है, और ये डोमिनेटेड है बाय ईरान। और यहीं पे मैं आपको दूसरी वीडियोस मैंने आपको बताया है कि यहां पे ईरान और जो हमारा कतर है उसके बीच में एक बहुत इंपॉर्टेंट गैस, आप मुझे बताइए वो कौन सा बेसिकली गैस फील्ड है, उसका नाम क्या है, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये गैस फील्ड है जिसका नॉर्दर्न पार्ट ईरान शेयर करता है, सदर्न पार्ट कतर शेयर करता है। अच्छा, अब थोड़ा इस रीजन को और एनालाइज करते हैं। ये पूरा रीजन आ गया आपका नॉर्दर्न अफ्रीका का, नॉर्दर्न एन ए लिख रहा हूं मैं इसको, नॉर्दर्न अफ्रीका। और ये एक हॉटबेड था ऑफ अरब स्प्रिंग। सारी चीजों को कोरिलेट करना शुरू करिए तो, तो कहानी में मजा आएगा। अरब स्प्रिंग और the region which supported Muslim Brotherhood. अब एक चीज यहीं पे बता देता हूं कि मुस्लिम ब्रदरहुड से बहुत ज्यादा चिढ़ता है, बहुत गुस्से में रहता है सऊदी।
Saudi and its allies in form of Gulf Cooperation Council. क्यों? क्योंकि ये जो पूरा अरब स्प्रिंग मूवमेंट था इसने टॉपल कर दिया मोनार्कीज को, किंग्स को, डिक्टेटर्स को घुटने के पर ला दिया, कुछ लोगों को मार दिया, तख्ता पलट हो गई। तो ऐसे मूवमेंट को सऊदी अरेबिया बहुत हेट की तरह से देखता है, और अगर कोई भी मुस्लिम ब्रदरहुड को, अरब स्प्रिंग टाइप की मूवमेंट को सोशल मीडिया पे भी अगर सपोर्ट करता है तो सऊदी अरेबिया इस चीज से बहुत गुस्सा होता है। और ये याद रखिए कि सऊदी और कतर में जो सबसे बड़ी लड़ाई है, क्या बोल रहा हूं, सऊदी और कतर जबकि जीसीसी के दोनों मेंबर है, कि सबसे बड़ा बड़ी लड़ाई ये है कि अल जजीरा जो है उसके ऊपर हमेशा एलिगेशन लगे कि वो हमेशा बहुत पॉजिटिव लाइट में दिखाता है मुस्लिम ब्रदरहुड को और अरब स्प्रिंग को, और जिसके कारण यह डर हमेशा रहता है कि जो बॉस है, who is the boss, the boss is Saudi Arabia. तो हमेशा एक डर रहता है कि सऊदी अरेबिया यहां से पावर ना चले जाए। सऊदी अरेबिया का जो इन्फ्लुएंस है वो आप देखिए, अगर आप ध्यान से इस एरिया में देखिएगा तो सऊदी अरेबिया का इन्फ्लुएंस आप देखिए कि आपके पास इधर कुवैत है, इधर आपके पास ओमान है, यहां पे आपके पास यूएई, कतर, बहरीन, ये सारी जीसीसी कंट्रीज है। और एक तरीके से ही this Saudi Arabia is the de facto de facto king of the Middle East. और आप इसको यह भी कह सकते हैं कि this is also the voice of the majority Sunni powers in this region. तो सारे सुन्नी मुसलमान का जो एक तरीके से अपने आप को बेताज बादशाह बना के बैठा है वो है सऊदी अरेबिया। उसी तरीके से ईरान को बोला जाता है कि ये एक शिया जो मुस्लिम कम्युनिटी है उसको सपोर्ट करने वाला सबसे बड़ा पावर है। तो अब आप ये याद रखिए कि हमेशा हमेशा अगर दो पावर सेंटर्स हैं तो उनके बीच में कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट तो होगा, उनके बीच में कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट तो होगा। तो एक हो गया आपका सऊदी अरेबिया, दूसरा प्लेयर हो गया आपका ईरान, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन आएगा कि सर सिर्फ दो ही पावर है? नहीं सर, एक और पावर है, एक पावर है तुर्की। अब तुर्की बड़े क्रॉसरोड्स में रहता है, कभी अपने आप को यूरोप के साथ एसोसिएट करता है और कभी अपने आप को मिडिल ईस्ट के साथ एसोसिएट करता है। रीजन देखिए लोकेशन, कि आप क्रॉसरोड्स हैं, you are at crossroads with Western Europe as well as with the Middle East. तो आप भी एक चैलेंजर बनके कोशिश करते हैं। इसलिए आप देखिएगा कि कभी कश्मीर पे, किसी भी इशू पे तुर्की हमेशा अनसोलिसिटेड एडवाइस स्टेटमेंट्स इशू करता रहता है। बहुत अच्छा डिफेंस एक्सपोर्टर भी है, बट इकोनॉमिक क्राइसिस में फंसा हुआ है बहुत। और वहां पे dictator Erdogan, he is in power and he always supports anti India vitriol. छोड़िए वो बात। अच्छा, तो एक बात आ गई ईरान, एक तुर्की, एक सऊदी अरेबिया, और कौन है यहां पे, और कौन है सबसे इंपॉर्टेंट, उसको स्टार मार्क कर लेते हैं हम पावर्स को।
अब सबसे बड़ा पावर है इजराइल। इजराइल डायरेक्टली बोला जाता है कि ये वेस्ट का सबसे बड़ा सबसे बड़ा प्लेयर है इस रीजन में। और <clears throat> ये जो एक छोटा सा नेशन है ये कतर, ये कतर भी एक तरीके से छोटा छोटा मुंह बड़ी बात वाली बात है। कतर भी उसी तरीके से through its money per capita income, oil and gas और extreme amount of influence from its sovereign wealth fund, Qatar is also small challenger, ठीक है। तो वो कुछ नैरेटिव्स चलाता रहता है, बट मेजॉरिटी प्लेयर्स आपको ये समझ आ गया कि Israel and then you have Iran, Saudi Arabia, ये सारी चीजें। तो अब बात आती है कि क्या रिलेशनशिप शेयर करती है ये कंट्री। तो आपको ये बात समझ आना चाहिए कि Saudi Arabia is pro West, is always pro West. तो अगर ये प्रो वेस्ट है तो इसका मतलब जीसीसी भी प्रो वेस्ट होगा। Very good. इसके बाद बात आती है कतर की। कतर जो कि छोटा सा छोटी सी कंट्री चैलेंज करना चाहती है उस रीजन में, वो भी प्रो वेस्ट है। जी हां, दस हजार अमेरिकी सोल्जर यहां रहते हैं, इनका सबसे बड़ा मिडिल ईस्ट का बेस है यहां पे, तो ये भी प्रो वेस्ट हो गया, ठीक है भाई। अच्छा, ये भी मैंने बोला प्रो वेस्ट है, ये क्रॉस रोड्स में रहता है, कभी प्रो वेस्ट खेलता है, कभी मिडिल ईस्ट खेलता है, तो इसको हम एक एवी मतलब कभी इधर कभी उधर, ठीक है, दोनों साइड खेलने की कोशिश करता है। ईरान ये एब्सोल्युटली एंटी वेस्ट है, एंटी वेस्ट, और एंटी वेस्ट में this is anti US and anti Israel. अभी मैं बताऊंगा क्यों क्यों क्यों, समझ समझेंगे इसको, एक एक चीज को समझेंगे। तो ये पूरी इक्वेशन आपको समझ आ रही है। अच्छा, प्रो वेस्ट होना का मतलब ये होता है क्या कि हर ये जो प्रो वेस्ट कंट्री है ये इसराइल को सपोर्ट करेगी? यहीं पे एक डिसएग्रीमेंट है कि जो भी जो भी अरब कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज हैं या मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्रीज हैं या मुस्लिम कंट्रीज हैं, इस्लामिक कंट्रीज हैं जो भी, वो एक चीज में एब्सोल्युटली अगेंस्ट इजराइल है, क्योंकि इजराइल पे सबसे बड़ी बात है कि इजराइल ने पैलेस्टीनियन टेरिटरी को ऑक्यूपाई किया है। तो आप ये बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करिए कि सऊदी अरेबिया शांत रहेगा या कतर शांत रहेगा, बहरीन, कुवैत, आप किसी से भी एक्सपेक्ट मत करिए कि ये शांत रहेंगे। बट ये आज तक आपको दिख रहा होगा कि इस कॉन्फ्लिक्ट में आज तक शांत है। उसका सिर्फ एक कारण है, उसका कारण है ईरान।
क्योंकि जो हमास है, जो हमास है इसको सपोर्ट तो कोई भी कर सकता है, बट इसको आज के डेट में हमास के जो सबसे स्ट्रेटेजिक पार्टनर है वो ईरान है। तो अगर आप हमास को सपोर्ट करते हैं, हमास पावर में आता है उस रीजन में, मान लीजिए, मान लीजिए हमास यहां पे पावर में आ जाता है, तो क्या चांसेस हैं कि ये जॉर्डन में धीरे धीरे फिर सऊदी अरेबिया में ना फैले? क्या चांसेस हैं कि एक अरब स्प्रिंग जैसा मूवमेंट ना बन जाए? तो क्या ये थ्रेट करेगा? और इसलिए आप देखेंगे बहुत सेलेक्टिवली, बहुत सेलेक्टिवली जीसीसी बहुत शांत रहता है, एक्सेप्ट फॉर कतर, जो कि अपने, जो कि अपने मीडिया आउटलेट से बहुत अच्छे तरीके से इस टॉपिक पे बात करता रहता है। तो आपको मैंने बताया कि भाई आपके पास क्या-क्या पावर सेंटर्स हैं, वो पावर सेंटर्स आपको समझ आए। Saudi Arabia, who is the boss, boss of the Middle East, और आप ये कह सकते हैं कि Middle East plus North Africa, तो पूरा North Africa and Middle East, और एसेंशियली जो, जो भी कंट्रीज में ज्यादा डोमिनेंस है ऑफ द सुन्नी कम्युनिटी, उनका एक डी फैक्टो बॉस है सऊदी अरेबिया। और आप ये भी समझिए कि इसके साथ रिलीजन ऐसे एसोसिएटेड है कि मक्का मदीना आपके सारे holiest places of Islam is there in Saudi Arabia, तो एक तरीके से वो लेजिटिमेट बॉस भी बन जाता है, and with the help of western backing naturally. अच्छा, यूएस, यूएई ये अपने आप को एक प्रोग्रेसिव स्टेट की तरह दिखाता है, जहां पे UAE is absorbing all types of ideas. UAE आपने देखा कि कहीं कभी इंडिया को, अ, इंडियन जो कम्युनिटी है, कोई भी कम्युनिटी जो which is earning money, wealthy people, they are attracting everyone. तो अगर आप वेल्थी पीपल को अट्रैक्ट करते हो, आप उनको बोलते हो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करो, यहां पे आओ, सुपर कार चलाओ, अच्छी लाइफस्टाइल जियो, तो आप नेचुरली आपको थोड़ा प्रोग्रेसिव बनना पड़ेगा, आपको फ्रीडम्स देने पड़ेंगे। ईरान चैलेंजर है सबसे बड़ा, और ये एक शिया, सबसे बड़ा शिया पावर है। Then Qatar, Qatar is all about influence, अपने छोटे वेट के प्रपोर्शन में आपको ज्यादा इन्फ्लुएंस चाहिए। एंड तुर्की, तुर्की को ओल्ड डेज ऑफ ओटोमन वापस चाहिए। तो ये आपको इस रीजन का एक तरीके से छोटा सा ब्रीफ मिल गया, और इसलिए ये सारे region, Red Sea, Persian Gulf, ये मेडिटेरेनियन सी, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और आप तुर्की के ऊपर देखिए तो ब्लैक सी वो इसलिए ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी एग्जाम के लिए, क्योंकि आपका वो रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। चलिए ईरान के ऊपर आइए। Iran is the challenger to the boss. क्यों? आप रिलीजियस बेसिकली बॉस भी बनना चाहते हैं, you naturally want more power, you want more money. क्योंकि देखिए अगर आपके पास जीसीसी का कमांड है, आपके पास ओपेक का कमांड, कमांड है, आपके पास ओआईसी का कमांड है, तो एसेंशियली आपने सारे जो ये आपका रीजनल प्लेयर हो गया, रीजनल, ये आपका रिलीजन का प्लेयर हो गया, ये आपका ऑयल का प्लेयर हो गया, तो आप चैलेंज क्यों नहीं करोगे? यू विल नेचुरली वांट कि आपको ये सारी चीजों के ऊपर कंट्रोल मिले। तो आपको एक रीजनल इन्फ्लुएंस तो बनना ही है, आपको ग्लोबल एक इन्फ्लुएंस बनना है। क्यों? वाई?
बिकॉज आपको एक चीज समझ आए कि you are against the West. West क्यों? क्योंकि देखिए जो 1979 की जो रेवोल्यूशन हुई थी, वो रेवोल्यूशन से पहले जो उससे पहले वाला जो पार्ट था उसमें यह देखा गया था कि जो वेस्ट है उसने बहुत बहुत मतलब बिना शर्म के इंटरफियर क्या किया था इन ईरान। मतलब वहां की ऑयल रिसोर्सेज, गैस रिसोर्सेज सबको एक्सप्लॉइट किया। अपनी कभी ब्रिटिश कंपनी कभी यूएस की कंपनी आके वहां पे वो एक्सप्लॉइट कर रही थी और पैसे को बेसिकली प्लंडर कर रही थी और बाहर ले जा गए। तो आप एसेंशियली एक्सप्लॉइट कर रहे हो, ऑयल मनी को बाहर ले जा रहे हो। तो जब ये रेवोल्यूशन होता है इसके बाद ये डाउट इतना ज्यादा हो जाता है कि आप चाहे वो ब्यूरोक्रेसी हो, चाहे आपकी जो मिलिट्री हो, कोई भी लीडरशिप थी, या तो वो भाग गई या उनको चुन चुन के बाहर जाके मारा गया, जैसे अभी बात हो रही है ना अननोन मैन ऑफ रॉ। तो उसी तरीके से जो भी ऐसे लोग थे जो कि प्रो वेस्ट थे उनको चुन चुन के मारा गया। और ये देखिए हमेशा हर बात पे ये फ्लैग जलाते रहेंगे यूएस का और कभी किसी भी तरीके से यूएस को हार्म करने की कोशिश करेंगे। अब ध्यान से समझिए, मान लीजिए ईरान डायरेक्टली यूएस को अटैक करता है तो यूएस यूएस क्या करेगा? रबल बना देगा, रबल, हफ्ते में रबल बना देगा, कारपेट बॉम्बिंग। तो अब वो क्या करता है, वो एक सस्ता तरीका ढूंढता है, जैसे पाकिस्तान ने हमारे अगेंस्ट ढूंढा है, तो वो एक सस्ता तरीका ढूंढता है ऑफ proxy warfare. क्या क्या बोला? Proxy warfare. अब आप अब आप बोलेंगे सर ये कैसा प्रॉक्सी है आपका, किस टाइप का प्रॉक्सीज है? तो पहले मैं आपको बताता हूं ये proxy warfare चलेगा। दूसरा इंफॉर्मेशन वॉरफेयर होगा। इंफॉर्मेशन वॉरफेयर मतलब मैं आपको हमेशा एक्सप्लॉइट करते रहूंगा कि आपने कोई गलती की तो उसके ऊपर मैं बार बार किसी भी मीडिया के थ्रू, सोशल मीडिया के थ्रू बहुत सारी नैरेटिव्स बनाऊंगा जो कि एंटी वेस्ट होगी। अच्छा, एंटी इजराइल अब इसलिए है क्योंकि वी डू नॉट अग्री। क्योंकि सिंपल सी बात है, देखिए हमास आपको कोई सपोर्ट नहीं कर रहा, हम आपको सपोर्ट करेंगे, ठीक है। और हम वी डू नॉट, एक ऐसा टाइम आया था वेयर ओस्लो पीस अकॉर्ड्स 1993, एक ऐसा टाइम आया था यासिर अराफात के टाइम पे कि ये चीजें एकदम सॉल्व होने वाली थी। पर जैसे ही ये चीजें सॉल्व होने वाली होती हैं तो मान लीजिए दो पार्टी हैं वो सॉल्व कर रही है, है ना, डील डील कंप्लीट कर चुके हैं, तो जैसे ही ये लोग पावर में, जो लोग ये डील कंप्लीट कर रहे हैं उन्हीं को हटा दिया जाएगा या उन्हीं को मार दिया जाएगा, ठीक है। तो on both the sides people don't want a solution, दोनों को पूरी लैंड चाहिए, इजराइल को और पूरा गाजा स्ट्रिप भी चाहिए, वेस्ट बैंक भी चाहिए। और उसी तरीके से अगर आप कैंपस प्रोटेस्ट में एक स्लोगन देखें, बहुत गंदा स्लोगन है और इजरायली से एंटी सेमेटिक स्लोगन बोलते हैं कि from the river to sea, मतलब from Jordan to Mediterranean Sea will take all the land. Hamas भी बोलता है ना डिस्ट्रक्शन ऑफ इजराइल। तो they do not agree with the two state solution, तो रिवर टू द सी की बात होती है, तो इसीलिए Israel is the player, is the छोटा सा बच्चा ऑफ यूएस। वो बोलते हैं ना, लिटिल सेटन, तो big Satan and little Satan है ना, स्मॉल सेटन, तो इसको सेटन की तरह बोला जाता है कि भाई ये, ये एक दुश्मन है एसेंशियली इस पूरे रीजन का, और ये यूएस है, nothing else, this is nothing except for US. तो ईरान क्या करता है, एक आईआरजीसी बनाता है। अब ध्यान से सुनिए, जो 1979 की जो इस्लामिक रेवोल्यूशन की बात कर रहा हूं, इसके बाद ईरान अपनी मिलिट्री पे भी ट्रस्ट नहीं करता, तो वो एक इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स बनाता है, कॉप बनाता है आईआरजीसी, और इसका एक डिवीजन है कुड्स। ये जो कुड्स है, this has only one work, to increase the influence of Iran. कैसे? स्ट्रैटेजिक डेप्थ, दूसरी कंट्री में डिसिडेंट्स को सपोर्ट करके। तो ये क्या करेगा, ये एक पैरेलल मिलिट्री की तरह ऑपरेट करता है, and this is extremely like it is supporting militia, it is protecting coups. तो एसेंशियली क्या हो रहा है कि अगर आप ईरान को देखें तो ईरान को हमेशा डर रहेगा कि क्या मेरे ऊपर जो मिलिट्री है वही आके अटैक ना कर दे, कू ना कर दे। तो इसलिए मैंने बनाया आईआरजीसी। आईआरजीसी का स्पेशलाइज्ड यूनिट है कुड्स। कुड्स का क्या काम है कि ईरान का जो इन्फ्लुएंस है उसको बढ़ाना है, और इसी कुड्स के थ्रू मैं किसी के साथ डील करूंगा और वो डील करने के बाद ये अटैक कर देंगे मान लीजिए एम्बेसी कॉन्सुलेट्स के। तो फायदा क्या हुआ ईरान को? ईरान बोलेगा कि भाई मैंने तो नहीं कराया, प्लॉजिबल डिनाइबिलिटी, उसने कराया, वो पर्टिकुलर टेरर ऑर्गेनाइजेशन है, हम थोड़ी ना है। बट बैकएंड में आपको समझ आएगा कि हर जगह इनकी फोटो सामने आ जाएगी जिनको मार दिया यूएस ने, कासिम सुलेमानी। अब कासिम सुलेमानी कभी आईसिस के रीजन में दिखेंगे, कभी सीरिया में दिखेंगे, कभी लेबनान में दिखेंगे, हर जगह घूमते घूमते किसी भी डिसिडेंट्स, किसी भी मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन के साथ बैठे हुए दिखेंगे। इनकी पिक्चर्स बीच में बहुत वायरल होने लगी थी, तो ये ट्विटर पे बार बार इनकी पिक्चर्स आती थी कि now he is collaborating with this organisation, that organisation. और टारगेट क्या था? यूएस को खत्म करना और जो लिटिल सेटन है इजराइल, उसको खत्म करना। तो ये देखिए जरा, ये आर्टिकल्स पढ़िए। US carries out retaliatory strikes on Iranian linked militia targets in Iraq and Syria. Biden faces demands from Republicans in Congress to strike Iran after US troop death. ये जो यूएस के ऊपर अटैक्स होंगे, इजरायली एम्बेसीज कॉन्सुलेट्स पर अटैक होंगे, वो ईरान डायरेक्टली नहीं करता यूजुअली, वो इनडायरेक्टली करवाता है थ्रू दीज मिलिशिया। अच्छा, आपको मैं एक इंफॉर्मेशन देना चाह रहा हूं कि you are taking up any course on StudyIQ, you can use my code MVLIVE, और अगर आप मेरे को सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हैं तो you can use this, right.
Now what do you understand by the axis of resistance? तो मैं हर जगह एक एक पावर को पकड़ूंगा, उनको सपोर्ट करूंगा। जैसे कि अगर आप इंडिया पाकिस्तान के एग्जांपल में लीजिए तो आप कश्मीरी मिलिटेंसी लीजिए या आप खालिस्तानी मिलिटेंसी लीजिए, तो हर जगह किसी ना किसी पावर को पकड़ के आपने सपोर्ट करना शुरू किया हमारे नेबर ने, ठीक है, ब्यूटीफुल नेबर, राइट। तो उसने सपोर्ट करना शुरू किया, वही bleed India by thousand cuts, K two project था इनका फेमस, तो फेल हो गया बहुत बुरी तरीके से, अपनी अपनी कंट्री अब संभल नहीं रही है। तो वैसे ही ईरान ने अपना एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस बनाया। क्या है, क्या रीजन क्या है भाई, हमें भी स्ट्रेटेजिक स्ट्रेटेजिक डेप्थ चाहिए, डेप्थ चाहिए, दूसरी कंट्री में इन्फ्लुएंस चाहिए, अपने अपनी अपनी कंट्री के बाहर इन्फ्लुएंस चाहिए चारों तरफ। और इस इन्फ्लुएंस से क्या होगा कि पहले तो मैं मेरे ऊपर कोई अटैक नहीं करेगा, पहली बात, क्योंकि मान लीजिए हमास ने किसी के ऊपर बॉम्बिंग की तो इसराइल आज किसी को मार रहा है, ईरान को थोड़ी ना मार रहा, हमास को मार। ईरान को कितने पैसे खर्च हुए, कुछ मिलियंस ऑफ डॉलर जो कि उसने तेल और गैस को you know illegally smuggle कर दिया, किसी को बेच दिया, तो उसको पैसे वो मिल गए, चाइना को दे दिया उसने, तो पैसे मिल गए, हमास को फंड कर दिया। तो उसी तरीके से ये जो छोटा सा स्ट्रिप है, ये आपका इसराइल हो गया, इसराइल के यहां पे ये जो गाजा स्ट्रिप है, गाजा, ये गाजा, और यहां जो है वेस्ट बैंक, वेस्ट बैंक, तो यहां पे ये सपोर्ट करता है हमास को। और अब देखिए जरा, सोचिए आप, आपकी एक कंट्री है, ठीक है, और इस कंट्री में इस एरिया से आपको हमास है, यहां से आपको हमास है, दो जगह से मान लीजिए आपको, या एक और ऑर्गेनाइजेशन इन्होंने एक इस्लामिक जिहाद करके एक ऑर्गेनाइजेशन है वो भी है, और नॉर्थ से आपके पास लेबनान है, लेबनान में आपके पास सदर्न लेबनान, ये जो कंट्री है ना छोटी सी, ये जो छोटी सी कंट्री है सदर्न लेबनान, यहां पे आपके पास है हिजबुल्लाह। तो चारों तरफ से आपके पास थ्रेट ही थ्रेट है, थ्रेट ही threat, Hamas, Hamas, Hezbollah, three sides, और एक साइड आपके पास समंदर है, ठीक है, समंदर में आपको थोड़ा सपोर्ट मिल जाता है यूएस का। उसके बाद और क्या है, अच्छा उसके बाद आपके पास यहां पे यमन है, यमन में आप किसको सपोर्ट कर रहे हो, यमन में आप सपोर्ट कर रहे हो हुथीस को, ये लिखा है आपका हुथीस। और उसी तरीके से आप इराक में जो जो फाइटर्स थे ऑफ आईसिस, आईसिस को डिफीट करने में भी आपने अपना गेम खेला, किस साइड से, यू वर प्रो सीरिया। तो जो सीरिया कह रहा था, ध्यान से सुनिए, जो सीरिया कह रहा था, सीरिया में कौन पावर था, बशर अल असद। तो असद रिजीम प्लस आप पूरा ईरान का सपोर्ट और प्लस आपको रशिया का सपोर्ट।
तो अगर आईसिस की फाइट अगर आपको याद है, आईसिस की पूरी कहानी याद है, आज आईसिस इतना विजिबल नहीं है, तो आईसिस में भी वही रेमिनेंट्स ऑफ कोल्ड वॉर आपको दिखेगा। एक साइड यूएस फाइट कर रहा था अपेरेंटली आईसिस को डिस्ट्रॉय करने के लिए, और एक साइड से आपको ईरान फाइट कर रहा था आईसिस को डिस्ट्रॉय करने के लिए, अलॉन्ग विथ रशिया, चाइना, ये सारे लोग पीछे पीछे से खेलते रहते हैं। तो एसेंशियली ईरान ने अपने घर से दूर कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट किए और उसके कारण आप देखिएगा कि यमन में इंस्टेबिलिटी है, यस सिविल वॉर वाली कंडीशन है। सदर्न लेबनान, अब नॉर्दर्न लेबनान में कोई इशू नहीं है, सब आराम से, आ, बहुत अच्छी लाइफस्टाइल चल रही है। मैंने अभी रिसेंटली दो तीन दिन पहले सारी वीडियोस देखी लेबनान की, वहां पे सब कुछ नॉर्मल चल रहा है, बट सदर्न लेबनान हमेशा कंटिन्यूसली बॉम्ब कर रहे हैं, ठीक है। हूतीस कह रहे हैं कि भाई हमारे पास छह लाख सोल्जर है, छह लाख सोल्जर है और हम अटैक करने के लिए तैयार हैं, हम अटैक करने के लिए तैयार हैं किस पे, इसराइल पे, ठीक है भाई। आ, वेस्ट बैंक में आपको पता है कि तीन चार महीने में कंटिन्यूसली वहां पे भी कभी हमास के फायर, रॉकेट फायर्स आते हैं और फिर यहाँ पे क्रॉस रेड्स हो रहे हैं। और गाजा स्ट्रिप की तो कहानी सबको पता ही है, पैंतीस हजार लोग मारे जा चुके हैं और इसराइल के साइड से चौदह पंद्रह सौ लोगों को मारा था, सडनली मारा था जो पार्टी कर रहे थे ऐसे लोग, और उसके बाद बच्चों को भी मारा था, औरतों को भी मारा था, और हॉस्टेज भी है उनके पास। सारी कहानी है हॉस्टेज की। हॉस्टेज नेगोशिएशन से क्या होगा? हॉस्टेज नेगोशिएशन से आइडिया ये था कि हमारे पास ज्यादा पावर आ जाएगी। अब ये तो अलग बात है कि पावर कब आएगी, ये तो एक अलग कहानी है। तो ये देखिए Bashar al Assad, IRGC, then what is the shared vision? The wars of Syria, Iraq and Yemen have expanded the axis of resistance from core member. Core member कौन था? ईरान, सीरिया एंड हिजबुल्लाह। अब धीरे धीरे ये जो पूरा रीजन है उसमें उसको कॉन्फ्लिक्ट में डाल रहा है और इसका रिटेलिएशन आपको यूएस से दिखेगा। यूएस ने अपने देखिए कैसे स्ट्रेटेजिकली अपने लोकेशंस पे बेसेस बना रखे हैं और अपने लोग पोजीशन कर रखे हैं। तो आप देखिए कि इसने यूएस ने इस रीजन में अपने लोग लगा रखे हैं, मेडिटेरेनियन में लगा रखे हैं, जिससे कि वो हेल्प कर रहा था to defend Israel against any missile attacks from Iran. याद है आपको जॉर्डन अलॉन्ग विथ यूएस ने ये डिफेंड किया था missile attacks. Then you have very good presence here in the Persian Gulf. तो हर जगह यूएस इसलिए इतना एक्टिव है क्योंकि एक चीज पता है, इस रीजन में इजराइल के ऊपर, इजराइल के पीछे एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस तो लगा ही हुआ है और अरब सेंटिमेंट्स भी लगे हुए हैं। अरब सेंटिमेंट्स हमेशा रहेंगे एंटी इजराइल। क्यों? क्योंकि पैलेस्टीनियन अरब्स हैं एसेंशियली और उनकी जमीन ली गई। अच्छा, अब आ जाइए फाइनली इजराइल पे। तो इजराइल की जिस जगह की मैं बात कर रहा था वो ये जगह है, ये छोटा सा जो आपको स्ट्रिप दिख रहा है, दिस स्ट्रिप, और इसी स्ट्रिप को अगर आप एक्सपैंड करके देखें तो यहां पे आपका सदर्न गजा है और सदर्न गजा में यहां पे आपका रफा बॉर्डर है और इसी के ऊपर एसेंशियली इन्होंने कब्जा कर रखा है। तो मैंने आपको बोला लेबनान से इधर से अटैक आ रहा है, वेस्ट बैंक से आपके ऊपर स्ट्रेस है, गाजा से आपके ऊपर स्ट्रेस है और इजिप्ट भी आपके साथ अब अच्छे, अब देखिए नॉर्मलाइजेशन तो आपने इजिप्ट के साथ कर ली, but because of this conflict ये सारी कंट्रीज अभी एंटीथेटिकल हो रखी हैं इसराइल के। तो यूएई हो, सऊदी अरेबिया हो, सब नॉर्मलाइजेशन की तरफ जा रहे थे इसराइल के। बात क्या थी, जब डोनाल्ड ट्रंप ये सारे अब्राहम अकॉर्ड्स वगैरह करा रहे थे तो क्या कोशिश कर रही थी कि नॉर्मलाइज हो जाए चीजें, सारी कंट्रीज एक्सेप्ट करना शुरू कर दें कि इसराइल इज अ कंट्री, ठीक है, पहले तो एक्सेप्ट करना शुरू करें और फिर ये कॉन्फ्लिक्ट टोन डाउन हो। बट इसी टाइम में ध्यान से सोचिए आप कि जब यूएस अपने सबसे इंपॉर्टेंट एलाई इसराइल के बारे में यह कह रहा है कि हम नॉर्मलाइजेशन कर रहे हैं, तो नॉर्मलाइजेशन से क्या होता, आसपास की सारी कंट्री इसराइल से लड़ना बंद कर देती और इससे क्या होता है, ये कॉन्फ्लिक्ट एक तरीके से डायल डाउन हो जाता, हमास का कोई एग्जिस्टेंस नहीं आता। बट इसी टाइम में क्या किया, हमास ने अटैक किया स्ट्रेटेजिकली और हमास के ऊपर जो वापस से अटैक हुआ, इससे ग्लोबल फर्वर बना कि इसराइल गलत कर रहा, राइट। तो that is the whole story how they are essentially playing a bigger game, greater game. Now thank you so much for watching this. मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, please share this video with your family and friends and do like this video and do tell me कि मैं और किन टॉपिक्स पे ऐसे वीडियो बना के लाऊं। Thank you so much, all the very best.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।